हेलो दोस्तों, आज की रेसिपी है mango kulfi की। मैंने बस दूध, चीनी और आम से बनाया हुआ है। इसमें कोई भी क्रीम नहीं है, ना ही कंडेंस्ड मिल्क है। कभी-कभी घर में ये सब नहीं रहता है, दूध रहता है, चीनी रहता है, आसानी से हम आइसक्रीम बना सकते हैं। मैं khushboo आप सबका एक बार फिर से स्वागत करती हूँ मेरे चैनल khushboocooks पे। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। सबसे पहले हमें दूध उबाल लेना है। दूध मैंने यहाँ पे 1.5 लीटर लिया हुआ है, 1.5 लीटर। कोई भी दूध आप ले सकते हैं, फुल क्रीम, टोन्ड कोई भी ले। दूध को हमें उबालते हुए आधा कर लेना है। मैंने इसे मीडियम फ्लेम पे लगातार चलाते हुए उबाला हुआ है। कोई भी मोटा पतीला ले ताकि दूध नीचे जले ना। दूध यहाँ पे आधा होने लगा है। जब दूध इसमें आधा हो जाए तब इसमें हमें कॉर्नफ्लावर डालना है दूध को गाढ़ा करने के लिए। 2 टेबलस्पून मैंने कॉर्नफ्लावर घोल लिया है हाफ कप पानी में। धीरे धीरे ऐसे कॉर्नफ्लावर डालते हुए ऐसे चलाते रहेंगे। अब हमें लगातार दूध को चलाते रहना है क्योंकि दूध भी गाढ़ा होने लगेगा और इसमें जो मलाई है वो भी नीचे तले में चिपक सकती है, इसीलिए लगातार चलाते रहें। कॉर्नफ्लोर डालने के बाद 2 से 3 मिनट मैंने और दूध को पका लिया है। यहाँ पे दूध गाढ़ा हो चुका है, किसी और बर्तन में निकाल लेंगे और पूरा ठंडा होने देना है हमें। आप कॉर्नफ्लावर की जगह मिल्क पाउडर भी यूज़ कर सकते हैं दूध को गाढ़ा करने के लिए। यहाँ मैंने एक आम ले लिया है बड़े साइज़ का, कोई भी आम ले, जो भी पसंद हो। एक की जगह आप 2 या फिर 3 भी ले सकते हैं। पल्प निकाल लेंगे आम का। ब्लेंडर में मैंने यहाँ पे सारे पल्प निकाल लिए हैं। दूध जो हमने ठंडा किया है वो डालेंगे इसमें। इसमें मलाई भी देख सकते हैं आप, काफ़ी इसमें मलाई आ चुका है। ब्लेंड करने के बाद सारा अच्छे से स्मूथ हो जाएगा। हाफ कप चीनी डालेंगे। चीनी आम की मिठास के हिसाब से डालना है, जितना आम मीठा हो उस हिसाब से। अच्छे से मैंने यहाँ पे ब्लेंड कर लिया है। जितनी भी मलाई थी अच्छे से टूट गई है, देख सकते हैं काफ़ी यहाँ पे स्मूथ सा पेस्ट बन गया है। किसी भी कुल्फ़ी मोल्ड में डालें। कुल्फ़ी मोल्ड नहीं है तो कोई भी बर्तन में भी आप इसे आइसक्रीम की तरह जमा सकते हैं या फिर ग्लास में भी। मैं यहाँ कुल्फ़ी मोल्ड में डाल ले रही हूँ। रात भर या फिर 8 से 9 घंटे फ्रिज में रख दें जमने के लिए। यहाँ पे बस दूध, चीनी और आम से आइसक्रीम तैयार है। जितना आइसक्रीम बचा हुआ है यहाँ पे देख सकते हैं, थोड़ा सा बचा हुआ मैं इसे एक कटोरी में रख ले रही हूँ। इस तरह मैंगो आइसक्रीम भी तैयार हो जाएगी साथ में, और कुल्फ़ी तो हो ही रही है। 8 से 9 घंटे बाद देखेंगे कुल्फ़ी बहुत ही अच्छे से जम गई है और आइसक्रीम भी। इसे किसी भी बर्तन में पानी ले लें और 30 से 40 सेकंड पानी में भिगो कर रखें या फिर नल के नीचे चलते हुए पानी में भिगो लें। कुल्फ़ी आसानी से निकल आएगी मोल्ड से। यहाँ पे देख सकते हैं आसानी से निकल आ रही है। काफ़ी अच्छी कुल्फ़ी बनी है, काफ़ी अच्छे से जमी है और बहुत ही आसान तरीके से आपने देखा, बस 3 चीज़ों से।
कुल्फ़ी यहाँ पे तैयार है। आइसक्रीम भी देख लेंगे। थोड़ा सा मैं इसके ऊपर कटा हुआ Dry Fruits डाल दे रही हूँ। टेस्ट काफ़ी अच्छा आया है, आपको ज़रूर एक बार ट्राई करना चाहिए। यहाँ पे जो मैंने कटोरी में रखा था वो भी जम चुका है आइसक्रीम की तरह। किसी भी करछी से निकाल लेंगे। आइसक्रीम और कुल्फ़ी दोनों एक साथ तैयार है, वो भी टेस्ट काफ़ी अच्छा आया है, बहुत ही टेस्टी आया है, ज़रूर ट्राई करना चाहिए आपको। इसके ऊपर भी मैं थोड़ा सा कटा हुआ Dry Fruits डाल दे रही हूँ। आइसक्रीम और कुल्फ़ी दोनों तैयार हैं बस 3 चीज़ों से। अगर आपको ये रेसिपी पसंद आती है तो मेरे इस वीडियो को आपको लाइक करना है, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना है। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए टेक।